तिल का पीठा बनाएँगे, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होता है खाने के। इसके लिए मैंने 50 ग्राम मूंगफली लिया है 100 ग्राम मैंने सफ़ेद तिल लिया है और 100 ग्राम से कम मैंने जागरी लिया है, गुड़। अब कढ़ाई मैंने गर्म होने के लिए डाल दिया है। जब कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म हो जाएँगे, तब उसमें तिल डाल करके अच्छे से भुन, भुनने में आपको पाँच मिनट से भी कम ही लगेगा जब आपका कढ़ाई गर्म होगा तो। और जब आप तिल को भुनेंगे ना तो थोड़ा सा चटक इसमें आएगा और थोड़ा सा कलर भी इसका ब्राउन हो जाएगा और खाने में बहुत टेस्टी लगता है भुना हुआ तिल और सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसका तासीर गर्म होता है। आप ठंडे के दिन में इसे खाएँगे तो बहुत ही हेल्दी रहता है खाने में, इसीलिए तो ठंडे में तिल खाए जाते हैं। अब हम लोग मूंगफली को भी इसी तरह भून लेंगे। मूंगफली के भी बहुत ही फ़ायदे होते हैं। दोनों को मिक्स करके हम लोग बनाएँगे। तिल वाला पीठा बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। इस तरह से इसको भी भून लेंगे। इसको थोड़ा धीमा आंच में भूनें। देखिए मेरा भुना गया है। इसको ठंडा होने छोड़। अब मैंने 100 ग्राम तिल जो लिया था थोड़ा सा रख लेंगे और फिर उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा हो चुका है, अब ग्राइंडर में चला लेंगे। देखिए बादाम भी ठंडा हो गया। इस तरह से हाथ से मसल के इसका सारा छिलका हटा देंगे। हाथ से मसलेगा ना बहुत ही ईजी तरह से ये हो जाता है। इधर मेरा तिल भी, तिल को मैंने चला लिया था। देखिए बादाम का भी मैंने छिलका हटा लिया है। अब इसको भी ग्राइंडर में चला देंगे। इसको थोड़ा दरदरा जैसा ही पीसेंगे हम लोग। दोनों को दरदरा ही पीसेंगे, तिल हो चाहे मूंगफली हो। पीस के रख लेंगे। अब गुड़ को थोड़ा सा कद्दूकस कर लेंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा घी डालेंगे और घी डाल के सिर्फ जो गुड़ को गर्म करेंगे, ये नहीं कि गुड़ को उबालेंगे। गुड़ को इसलिए गर्म करेंगे ताकि इसमें तिल और मूंगफली अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरह से तिल डाल दिए, अब मूंगफली भी डाल दिया मैंने और दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इतना मीठा काफ़ी होता है। अगर आप मीठा कम ज़्यादा जो करना चाहें आप कर सकती हैं, पर इतना मीठा अच्छा लगता है आपको पीठा में खाने में। आप इसको बना करके आप दो चार दिन आराम से खा सकती हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होता है। अब इसमें एक बॉल पानी डालेंगे उसी कढ़ाई में।
थोड़ा सा नमक वन पिंच, तीन टेबलस्पून चीनी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। अब गर्म होने पर एक बॉल मैंने आटा लिया है, चावल का आटा है ये। अब इसको अच्छे से चलाएँगे। इस आटा को जैसे दीजिएगा इसका पानी तुरंत ही एकदम तुरंत ही सिमट जाता है, तुरंत इसको बंद करना पड़ता है। इसको अब हम लोग बंद कर दिए कढ़ाई को। अब अच्छे से इसको मिलाएँगे और फिर ढक करके बीस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। ठंडा भी हो जाएगा और आटा बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए बीस मिनट हो चुका है, कितना सॉफ्ट हुआ है ना। अब इसको अच्छे से डोल इसका लगाएँगे, जैसे आटा वाटा सानती हैं उसी तरह से हाथ में घी लगा लेंगे ताकि हाथ में चिपके नहीं। आटा का थोड़ा जो है लसलसापन होता है तो हाथ में चिपकने लगता है। इस तरह से मसल मसल के डो लगाएँगे, बहुत मुलायम पीठा तैयार होगा। इस तरह से इसका डो लगा लें। अब छोटे छोटे इसके बॉल बना लेंगे। इस तरह से अंगूठे की मदद से इसको फैला लेंगे। इस पर जो फिलिंग मैंने तैयार किया था उसे डाल करके और इस तरह से इसको कवर कर देंगे पूरा। बहुत ही सॉफ्ट रहता है तो बहुत ही अच्छे से कवर हो जाता है। देखिए अब तिल जो मैंने थोड़ा भून के रखा था ना, वो इसमें लगा देंगे ताकि देखने में भी अच्छा लगे। अब बिना तिल का भी बना सकती हूँ ऊपर में, मतलब बिना तिल लपेटे हुए भी। अगर आपको तिल ऊपर से नहीं अच्छा लग रहा हो तो आप तिल ना लगाएं, सादा पीठा भी इस तरह से बना सकते हैं। एक और हम आपको दिखाते हैं। इस तरह से अंगूठे से फैला लें और फिर इसमें थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको हाथ से दबाते हुए इस तरह से घुमाते जाएं, अपने आप ही कवर हो जाता है। देखिए हो गया तैयार। अब इस तरह हम लोग सब बॉल को तैयार कर लेंगे। हर मौसम में हर अनाज खाया जाता है, इसका अपना ही फ़ायदा है।
देखिए, रेडी हो गया। मैंने पानी भी गर्म होने के लिए डाल दिया था। अब इस तरह इसको रख लेंगे। पानी मेरा गर्म हो चुका है। अब इसको रख करके इसको ढक देंगे ताकि स्टीम बने और अच्छे से बन जाए। देखिए, पीठा एकदम तैयार है। दस मिनट लगता है इसको स्टीम करने में और एकदम रेडी हो जाएगा आपका। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होता है। तिल खाने से हड्डी भी मज़बूत होता है, आपके बाल को भी झड़ने से रोकता है। इसमें बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, इसीलिए सर्दी के मौसम में इसे खाए जाते हैं। आप भी।